हम धैर्य बना कर रखेंगे, नियमों का पालन करेंगे, तो कोरोना जैसी महामारी को भी परास्त करके ही रखेंगे, इसी विश्वास के साथ, मेरी बात समाप्त करने से पहले, मैं आपका साथ बांग रहा हूँ, साथ बातों में आपका साथ, पहली बाद, अपने घर के भुजुर्गों का विशेश ध्यान रखें, विशेश कर ऐसे ब्यक्ति, जीने पुरादी बिमारी हो, उनकी हमें एक्स्ट्रा केर करनी हैं, उन्हें कोरोना से बहुत बचा कर रखना है, दूसरी बाद, लॉकडाउन और सोशल डिस्टंसिंग की लक्षण डेखा का पूरी तरब पालन करें, गर में बने, फेस कवर या मास्क का, और वो भी गर में बने हुए, उनका अनिवार्य रुप से उप्योग करें, तीसरी बाद, अपनी इम्मिनिटी बढ़ाने के लिए, आयुश मंत्राले द्वारा, जो निर्देश दिये गए हैं, उसका घरम पालन करें, गर्म पानी है, कारडा है, इनका निरंतर सेवन करें, चौथी बाद, कोरोना संक्रमन का फैलाव रोकने में मदद करने के लिए, आरग्य सेतू मोबाइल एप, आरोग्य सेतू मोबाइल एप, जरूर डाउनलोड करें, दूसरों को भी, इस एप को डाउनलोड करने के लिए प्रेरित करें, पाच्वी बाद, जितना हो सकें, उतने गरीब परिवार की देखरें करें, उनके भोजन की आवशक्ता पूरी करें, चठी बाद, आप अपने व्यवसाय, अपने उद्योग में, अपने साथ काम करें लोगों के प्रती, संबेदना रखें, किसी को नोकरी से न निकालें, साथ भी बाद, देश के कोरोना युद्धाओं, हमारे डॉक्टर, नर्सेस, सफाय कर्मी, पुलीस कर्मी, ऐसे सभी लोगों का, हम सम्मान करें आदर पुर्वक, हुंका गव्रों करें, साथ क्यों, इन साथ बातों में आपका साथ, ठोस होए, को नहीं है, ये सब्तपधी, विजय प्राप्त करने का मार्ग है, विजय होने का, हमारे लिए, निष्टा पुर्वक करने वाला ये काम है, पूरी निष्टा के साथ, तीन लाइं तक, लॉक्डाउन के नियमों का पालन करें, जहां है, वहां रहे, सुरक्षित रहे, वयम राष्ट्रे जागरया, हम सभी राष्ट्र को जीवन्त और जागरुद बनाए रखेंगे, इसी कामना के साथ, मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ, आपको, आपके परिवार को, उत्तम स्वास की मंगल कामनाए करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद। झाल